आज मैं आपको बताने मालों मॉल में चोरी क्लेप्टोमेनिया इसके बारे मेरा नाम है डॉक्टर दीपक इड़ेकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वेसन्मु की तग्या हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं सबके लिए मानसीक स्वास थे वेसन्मु क्त भारत यहां संगल्प है हमारे हां मनधुरूगन आते हैं वेस्नी लोग आते हैं रिसेदारों के साथ में उनका इलाज्क करते बिना इलाज्श करते रहते हैं और लोग अच्चे हो जाते हैं आज मैं आपको आने माला हूँ एक case history, एक case study की जिसमें एक 20 साल का लड़का मेरे पास में लाया है, उसको तीन दिन पहरे पुलिस ने पकड़ लिया है पुना में, एक mall में वो गया था आके लही और mall में उसने shirt चोड़ी कर लिया, तो mall में वो camera में पकड़ा गया, camera में लड़का अकोले का था, मतलब उसके माबाब अकोले के है, तो mall के जो, मतलब जो दुकान दारे उनने police को inform किया, police आगे, फिर वो उसके relative आगे, फिर उनने, वो matter सल्टा दिये, in shot, और फिर उसको छुड़ा दिया, पिता जी कहे वहां से उसको लाया, फिर में आलाए कि उस इसा होगा है कि education के लिए बच्चे बड़े शहर में जाना पसंद कर रहा है, छोड़े शहर में नहीं होना है, छोड़े शहर का है, बोले नहीं मैं यहाँ डिफाम ने करूँगा, मैं तो पूना में करूँगा, और जान बुश्च के मतलब जबरतस्ति करके वो पूना में उसने admission लिए, फिर अभी looking back, यह पो पीछे देख रहे है भी माबा, तो उनको लग रहा है कि घर में भी इसने पहले चोरी किया होगा, फिर धिरे धिरे उनोंने psychological, हमारे counselling में जब हम history ले थे उसमें उनोंने कभूल किया पर ख्याल नहीं दिया, इसको बच्पन से ही आदत लेना कि इसको कुछ फोन उठा लिया, हाला कि घर की परसिती अच्छी है, घर में कोई पैसे की कमी नहीं है, वो फोन उठाएंगा कि इसको और कहीं डाल देंगा, ऐसा दिकिल लेकर वाप रहेंगा, मर उसको फोन उठाने की इच्छा हो जाती है, और फोन उठाके वो तो पलिस कंप्लेंड होंगी आपको अच्छा एक्ड़ूकेशन ले ले तो आगे ऐसा क्या होंगा, वो है, फोन पलाशारी क्रिमिनल उप्र सिया क्या हुआ है कोट में के चल रही है और ऐसा रेकॉर्ड डेक है ना आपको गए बैंक चलो मिलेगा ना आपको गए आप फॉरेंग जा सखोगे हर जगा प्राबलम आजाएंगे क्या चालोगे तुमारा तो उसको कॉंजली में उसको पूरा क्लियर हो गया कि नहीं में जो कर र सहरा है है ओर मापाब को भी काफी difference दिखा तो बहुत स wären AfD ट्रांस फॉर्मेशनव बहुत सा डिफराइंश है और उनको लगा कि य सकता है और और अकेला जाके वहाँ पुना में रह सकता है, जब उनको विश्वास आए, ये काउंसिलिंग से उसके साथ में बाच्चित करके तो उसको पुना में वाफस भेजा, अभी पुना में जाके उस्टेडी कर रहा है, तो ऐसा काभी पार होता है कि एक क्लेप्टोमेनिया नाम की पेन है, जिसका ऐसे कोई महेंगी नहीं और उठा लेते हो, उनको मज़ा आता है, तो और वो हैबिट बच्पन सी है, उनको लगी रहती है, मगर वह मालूम नहीं पड़ता, बच्चे रहते हैं तो उसमें ख्याल नहीं जाता, जादा, और छोड़ ज़ड़ चीज़े उठा ये बार आजाए, विए देखने के लिए बहुत बहुत दिनने वाद, थैंक्यू वेरी मुच,